साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग स्टार्टअप के बारे में बात करेंगे। यह जो आपका आर्टिकल है ये आपके करंट अफेयर से संबंधित है और इसको आप जो है मेंस की आंसर राइटिंग में भी आप इस इन पॉइंटों को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए, हुआ क्या है कि 9 जून 2023 को 9 जून 2023 को भारत सरकार के द्वारा स्टेट वाइज रजिस्टर्ड स्टार्टअप की संख्या बताई गई है और ये आंकड़े जो हैं नवंबर 2022 तक के हैं। नवंबर 2022 तक के स्टेट वाइज किस राज्य में कितने स्टार्टअप हैं, इनकी रैंक दी गई है। तो इसी के बारे में यहाँ पर हम लोग बात करेंगे। तो देखिए, ये जो रिपोर्ट जारी की गई है तो इसमें नवंबर 2000 नवंबर 2022 तक देश में पंजीकृत स्टार्टअप की संख्या के बारे में बताया गया है। इस मामले में महाराष्ट्र जो है शीर्ष पर है, मतलब सबसे अधिक स्टार्टअप कहाँ पे हैं? महाराष्ट्र में है। उसके बाद दूसरे नंबर पे कर्नाटक आता है, तीसरे पे आपका दिल्ली आता है और चौथे पे उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के बारे में जब भी आपको मेंस में कहीं आंसर राइटिंग लिखना होगा तो वहाँ पर आप ध्यान रखिएगा कि स्टार्टअप के मामले में उत्तर प्रदेश जो है चौथे नंबर पे है। ठीक है, ये नवंबर 2022 तक का आंकड़ा है और कितनी संख्या, आप संख्या भी याद रख सकते हैं, तो छः हज़ार छः सौ चौवन स्टार्टअप आपके उत्तर प्रदेश में। तो नंबर एक पे महाराष्ट्र है, दूसरे पे आपका कर्नाटक है, तीसरे पे दिल्ली है, चौथे पे आपका उत्तर प्रदेश है, पांचवें पे गुजरात है, छठे पे हरियाणा है, सातवें पे तमिलनाडु है, आठवें पे तेलंगाना है, नौवें पे केरल है, दसवें पे पश्चिम बंगाल है, ग्यारहवें पे राजस्थान है और बारहवें पे मध्य प्रदेश का स्थान आता है। तो इन चीज़ों को आप याद रखिएगा और यहाँ ध्यान रखिएगा कि जो आपका स्टार्टअप इंडिया इनिशिएटिव है, स्टार्ट इंडिया इनिशिएटिव ये कब प्रारंभ किया गया था? तो इसको 16 जनवरी 16 जनवरी 2016 को 16 जनवरी 2016 को भारत सरकार के द्वारा प्रारंभ किया गया था। और एक आंकड़ा आप और याद रखिएगा, वो ये है कि भारत जो है third largest startup ecosystem in the world है, मतलब पूरे विश्व में स्टार्टअप के इकोसिस्टम के मामले में तीसरे नंबर पे आता है। भारत जो है तीसरे नंबर पे आता है। और भारत में जो यूनिकॉर्न की संख्या है वो वर्तमान में कितनी है? 107 यूनिकॉर्न है। ठीक है, 107 यूनिकॉर्न जो है वो भारत में रजिस्टर्ड हैं। तो इतनी चीज़ें आप याद रखिएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।